World War II पे इतनी सारी मूवीज हैं और उन सारी मूवीज में आपको कहीं ना कहीं Hitler जरूर नजर आएगा। एक बहुत ही रुथलेस, बहुत निर्दयी सा लीडर जिसकी इतनी छोटी सी मूछ है और उतना ही दिखा के Hitler को छोड़ देते हैं। बट अगर आपने ये movie नहीं देखी है जिसके बारे में आज बात करने जा रहे हैं, तो आपने Hitler की लाइफ को नहीं देखा है। तो Jigyasium के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक जर्मन movie जिसका नाम है Downfall. कहानी शुरू होती है साल 1942 में, जब second world war full swing में चल रहा है और इस समय जर्मनी की हालत अच्छी है। तो बिल्कुल रात के अंधेरे में Hitler के बंकर में आती हैं पांच लेडीज। ये लेडीज Hitler के पर्सनल सेक्रेटरी के लिए इंटरव्यू करना चाहती हैं। इन सब लेडीज में से Hitler जिसको सेलेक्ट करता है फाइनली, उसका नाम था ट्रॉडल यंग। उस सेक्रेटरी के इंटरव्यू के बाद तीन साल का लीप आता है और कहानी तीन साल आगे बढ़ जाती है। अब साल है 1945 का और अब Hitler की हालत बहुत खराब है। जर्मनी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हारने वाली है। Hitler अब अपने एक अंडरग्राउंड बंकर में रहता है बर्लिन में, और उसके जन्मदिन के दिन रशियन आर्मी जो बर्लिन के बहुत नजदीक पहुंच चुकी है, वो आर्टिलरी फायर शुरू कर देते हैं बर्लिन के ऊपर, और Hitler को वो आर्टिलरी फायर सुनाई पड़ता है। तो चिंता में आके अपने जनरल से पूछता है कि अरे फायर कहां से आ रहा है? तो उसके जनरल उसको बताते हैं कि सर, रशियन आर्मी अब बहुत नजदीक आ चुकी है, किसी भी पल बर्लिन अब गिर सकता है, जर्मन सरकार हार सकती है। क्योंकि उस दिन Hitler का बर्थडे था, तो उसके जितने भी सीनियर ऑफिसर्स थे वो उसके बर्थडे पे उसे मिलने के लिए आए थे और सब उसको मनाने की कोशिश कर रहे थे कि अब बर्लिन किसी भी वक्त रशियन आर्मी के हाथ में आ सकता है, इसीलिए आपको यहां से निकल जाना चाहिए। बट Hitler इस बात की हट कर रहा था कि वो मरते दम तक यहां से अपने बंकर से बर्लिन से बाहर नहीं जाएगा। फिर Hitler अपने एक सीनियर ऑफिसर को बुलाता है और उसको ऑर्डर्स देता है कि आपको बर्लिन के आसपास और जर्मनी भर में जहां पे भी जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, रेल रोड्स हैं, पानी की पाइपलाइंस हैं और कोल माइंस हैं, जितनी भी जगह पे जितनी भी चीजें हैं जिससे रशियन आर्मी को फायदा हो सकता है, उन सारी चीजों को आपको डिस्ट्रॉय करना है। ये ऑर्डर Hitler अपने ऑफिसर को देता है। बट ऑफिसर बोलता है कि सर, अगर आपने सब डिस्ट्रॉय कर दिया, ये इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा खत्म कर दिया, तो जो नॉर्मल जर्मन सिविलियंस हैं, जो हमारे लोग हैं, उनका क्या होगा? तो Hitler फिर अपने टिपिकल निर्दयी अंदाज में कहता है कि उन लोगों की टेंशन मुझे नहीं है, अगर हम वॉर हार रहे हैं तो उन लोगों को जीने का अधिकार नहीं है, चाहे वो जर्मन हो चाहे वो कोई भी लोग हैं, इसीलिए मेरे ऑर्डर्स का पालन होना चाहिए। इसी सब के दौरान Hitler की जो गर्लफ्रेंड थी ईवा ब्राउन, वो बंकर में मूड इतना खराब हो गया था तो उसको थोड़ा लाइटन अप करने के लिए वो पार्टी रखती है, डांस वांस कर रहे होते हैं, बाहर फायरिंग चल रही है बट ये पार्टी कर रहे हैं बंकर के अंदर ताकि मूड अच्छा रहे। और वहां Hitler अपनी मीटिंग किया जा रहा है, तो उसको एक मीटिंग में बताया जाता है कि उसने एक ऑर्डर दिया था अपने एक सीनियर ऑफिसर को जिसका नाम था स्टाइनर। स्टाइनर को ऑर्डर दिया गया था कि आपको बर्लिन पे अटैक करना है और Hitler को और बर्लिन को बचाना है। बट उसको बताया जाता है कि स्टाइनर ने अटैक नहीं किया।
अब Hitler जो गुस्सा होता है, वो एकदम अपना सर पीटने लगता है, बोलता है, ये क्या हो रहा है? मेरी कोई बात ही नहीं मान रहा है, हम इसीलिए लड़ाई हार रहे हैं क्योंकि मेरी बात कोई मानता ही नहीं है। और सारे जनरल्स को खड़ा करके खूब डांटता है। हालाँकि Hitler का Downfall चालू हो गया था, वो खुद भी इस बात को जान चुका था कि अब किसी भी वक्त उसकी मौत हो सकती है। उसने अपने सारे जनरल्स को बोल के रखा था कि कोई भी ऐसा इंसान नहीं बचना चाहिए जो मेरे ऑर्डर्स फॉलो नहीं कर रहा है। उसके जनरल्स जो उसके आसपास थे वो उससे इतना कांपते थे, जबकि वो जानते थे कि अब Hitler में कोई दम बचा नहीं है, फिर भी वो उससे डरते थे। हर दिन खिसक खिसक के आगे बढ़ने लगता है और रशियन आर्मी बंकर के पास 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 आने लगती है। तो अपनी मौत के दो दिन पहले Hitler अपनी गर्लफ्रेंड के साथ शादी करने का निर्णय करता है और उसी बंकर के अंदर एक ऑफिशियल को बुलाया जाता है जो इन दोनों की शादी करवा देता है। अपनी शादी के कुछ ही घंटों के बाद Hitler अपनी वाइफ के साथ सुसाइड कर लेता है। Hitler की मौत के बाद उसका जो राइट हैंड था, जिसका नाम गोबल्स था, वो अब लीडर बन जाता है Nazi Germany का। तो वो भी ये कहता है कि हम सरेंडर नहीं करेंगे रशियन आर्मी के सामने भी और वेस्टर्न एलाइज के सामने, यानी ब्रिटेन यूएस के सामने भी हम सरेंडर नहीं करेंगे। और वो भी अपने जनरल्स को ऑर्डर देता है कि लास्ट मोमेंट तक लड़ते रहो। और वो भी अपनी वाइफ के साथ सुसाइड कर लेता है। उसकी वाइफ ने पहले ही अपने बच्चों को पॉइजन खिला के मार दिया था। उसके बाद कुछ जर्मन कमांडर्स जाते हैं रशियन आर्मी के कमांडर के पास और कहते हैं कि हमको अब सरेंडर करना है, पर हमारी सरेंडर के साथ कुछ शर्तें होंगी। रशियन कमांडर कहता है, तुम इस समय इस हालत में नहीं हो कि तुम मेरे साथ नेगोशिएशन करो, मैं अच्छी पोजीशन में हूँ, मैं तुमको किसी भी वक्त हरा सकता हूँ, तो तुम्हारा सरेंडर करने में कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। और वो उनके सरेंडर को मना कर देता है। उसके बाद German army formally unconditional surrender करती है। अनकंडीशनल सरेंडर मतलब आप जैसे बोलोगे हम वैसे सरेंडर करेंगे, हमारी कोई भी शर्तें नहीं है। और इस तरह बर्लिन का कमांडर इस बात को फॉर्मली रेडियो पे अनाउंस करता है कि उन्होंने रशियन आर्मी के सामने सरेंडर कर दिया और वो सारे जर्मन सोल्जर्स को बोलता है कि अपने हथियार डाल दो। इस पूरे प्रोसेस के दौरान, यानी Hitler के आखिरी दिनों में बहुत लोगों का एग्जीक्यूशन होता है, बहुत लोग मारे जाते हैं और जब Hitler सुसाइड कर लेता है तो उसके खुद के बहुत सारे कमांडर्स अपने आप को गोली मार लेते हैं, क्योंकि वो जानते थे कि अगर रशियंस ने उनको पकड़ लिया तो उनकी हालत अच्छी नहीं होगी। और अंत में Hitler की सेक्रेटरी, जिसको उसने दो साल पहले हायर किया था, वो बच जाती है और साइकिल पे बैठ के एक लड़के को लेके बर्लिन से बाहर निकल जाती है। तो ये तो थी Downfall movie की छोटी सी कहानी। अब हम बात करते हैं कि ये movie हिस्टोरिकली कितनी एक्यूरेट है। इस movie के डायरेक्टर को ये पिक्चर बनाने का आइडिया तब आया जब उन्होंने एक बुक पढ़ी जिसका नाम है inside Hitler's bunker, the last days of the third Reich. इस बुक का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला है, अगर आप चाहें तो बुक पढ़ सकते हैं। उस बुक को पढ़ने के बाद और उसके अलावा Hitler के सेक्रेटरी के मेमोयर्स पढ़ने के बाद पिक्चर के डायरेक्टर ने डिसाइड किया कि इस पूरी कहानी पे, यानी Hitler के आखिरी दिनों पे एक पिक्चर बननी चाहिए। तो इस पिक्चर को बनाने के लिए बहुत रिसर्च किया गया और बहुत सारे ऐसे लोगों से बात की जो दरअसल उस समय Hitler के बंकर में थे जब Hitler ज़िंदा था। तो इस पूरी कहानी के समय जो Hitler के बंकर में मौजूद थे, उनका यह मानना है कि डायलॉग्स तो थोड़े यहां वहां हैं क्योंकि एक movie है, बट अल्टीमेटली जो इस पिक्चर में पूरा दिखाया गया है, इवेंट्स दिखाए गए हैं और कैसे कैसे Hitler के आखिरी दिनों में वो कैसा बर्ताव कर रहा था, ऐसा कहा जाता है कि वो बिल्कुल सटीक है, यानी बिल्कुल एक्यूरेट है। इसके अलावा इस पिक्चर में जिस व्यक्ति ने Hitler का रोल किया है उसका नाम है Bruno Ganz.
उस बंदे की एक्टिंग ओ माय गॉड इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग की उस बंदे ने Hitler की। आप जब वो पिक्चर देखेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इस बात को मानेंगे ही नहीं कि वो इंसान Hitler नहीं है। वो एक्टर इतनी अच्छी तरह Hitler की स्किन में, उसके कैरेक्टर में घुस गए कि जब मैंने movie पहली बार देखी थी तो हैट्स ऑफ़ मतलब इतना अच्छा परफॉर्मेंस कोई कैसे कर सकता है। ऐसा कहा जाता है कि इस एक्टर को जब ये पिक्चर ऑफ़र की गई थी तो उसके रिलेटिव्स, उसके दोस्तों ने कहा था कि ये रोल नहीं करना चाहिए क्योंकि Hitler का रोल कोई पसंद नहीं करेगा, आपके करियर के लिए रोल अच्छा नहीं है। बट उस एक्टर ने कहा कि इसमें Hitler का एक ऐसा साइड दिखाया गया है जो जनरली हमको देखने को नहीं मिलता, यानी उसका इंसान वाला साइड, यानी ह्यूमन एंगल, क्योंकि जनरली Hitler को हमेशा विलन और मॉन्स्टर दिखाते हैं, जो कि वो था, बट इस पिक्चर में थोड़ा सा उसका वीकनेस, उसकी वल्नरेबिलिटी और कैसे वो एकदम बेसहारा, असहाय महसूस कर रहा है अपने आखिरी मोमेंट्स में, क्योंकि कोई इसकी बात मानते ही नहीं है। और क्यों मानेंगे? क्योंकि वो ऐसे ऑर्डर देता था लोगों को, वो लास्ट मोमेंट तक भी जिद पे अड़ा हुआ था, लोगों को मरवा रहा था। बट उसका ये जो ह्यूमन एंगल है, इसकी वजह से उसने रोल किया और इस रोल की प्रैक्टिस के लिए, इसकी तैयारी के लिए उसने Hitler के बहुत सारे टेप्स सुने, बहुत लोगों से बातें की। वो एक्चुअली एक हॉस्पिटल में भी गया था पेशेंट्स को ऑब्जर्व करने के लिए जिनको पार्किंसंस डिजीज है, ताकि वो Hitler की तरह एक्शंस कर पाए, बॉडी लैंग्वेज। पूरे पिक्चर के दौरान वो एक्टर अपने हाथ को ऐसे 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 हिलाता रहता है और वो इतना नेचुरल लगता है। मैंने खुद, मतलब आप सोच के देखो कि आपको बस बोला जाए कि आपको हाथ ऐसे ऐसे शेक करना है, फिर भी वो उतना नेचुरल नहीं लगता। बट जब आप ये movie देखेंगे तो आप देखेंगे कि उसका एक हाथ ऐसे ऐसे हिलता रहता है और वो ऐसी छोटी छोटी चीजें हैं जो इस एक्टर ने की हैं इस movie में, जो एकदम कमाल की हैं। मुझे ये पिक्चर बहुत ही ज्यादा पसंद है और मैं इस movie को स्कोर देता हूं टेन ऑन टेन। यस, ये movie मुझे इतनी अच्छी लगी, मुझे कोई स्कोप ही नजर नहीं आता कि मैं कहां इस पिक्चर के मार्क्स काटूं। बहुत ही अच्छी लगी मुझे ये पिक्चर और मैं इस पिक्चर को हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करता हूं कि आप जरूर देखिए। ये पिक्चर तो अपने आप में बहुत पॉपुलर है ही, क्योंकि इसमें Hitler की एक अलग साइड दिखाई गई है, बट ये पिक्चर इसलिए भी पॉपुलर है क्योंकि इसमें Hitler ने बहुत रैंट्स किए हैं। रैंट्स यानी लोगों पे चिल्लाना, और वो जब भी गुस्सा होता था तो एकदम चिल्लाने लगता था और एकदम एक्शन कर करके चिल्लाता था। तो उसके रैंट्स वाले सीन इस पिक्चर में बहुत पॉपुलर हुए हैं। वो सीन्स इतने संजीदा हैं, इतना सीरियस बात कर रहा है उसमें Hitler, गुस्सा कर रहा है, बट क्योंकि पिक्चर तो जर्मन में है तो आपको समझने के लिए इंग्लिश सबटाइटल पढ़ने पड़ते हैं। तो लोगों ने क्या किया है कि इसमें इंग्लिश सबटाइटल में जो वो कह रहा है उसको हटा के कुछ फनी फनी बातें लिख दी हैं और उसकी वजह से Hitler के पैरोडी वीडियोस या Hitler के रैंट वीडियोस बहुत ही पॉपुलर हैं इंटरनेट पे। उन रैंट वीडियोस में मेरे कुछ फेवरेट वीडियोस हैं जिसमें है कि Hitler ऑर्डर्स अ पिज्जा, या फिर जब Hitler को पता चलता है कि उसेन बोल्ट ने 100 मीटर की रेस का रिकॉर्ड तोड़ दिया है तो उसको वो कैसे रिएक्ट करता है। एक वीडियो तो इस पे भी है कि Hitler को पता चला है कि उसके रैंट वीडियोस पे पैरोडी बना रहे हैं लोग और सबटाइटल चेंज कर रहे हैं, तो उस पे वो गुस्सा कर रहा है, उस पे भी एक पैरोडी वीडियो है। एक वीडियो है कि Hitler एक इंडियन कॉल सेंटर पे फोन करता है और फ्रस्ट्रेट हो रहा है, तो मतलब बहुत जबरदस्त लोगों ने इसमें कॉमेडी वीडियोस बनाए हुए हैं, वो भी आप जरूर देखिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो इस तरह से ये movie Downfall एक कंप्लीट पैकेज है, क्योंकि एक तरफ आपको इतना सीरियस बट दूसरी तरफ उसी परफॉर्मेंस को लोगों ने इस तरह से मतलब फनी बना के कुछ अलग ही उसका मीनिंग बना दिया है, तो वो बहुत फनी भी लगता है। तो ये कॉम्बिनेशन ही बहुत कमाल का है। पहला सीन जो मुझे और ज्यादातर लोगों को सबसे ज्यादा पसंद है इस पिक्चर का, वो तब है जब Hitler को बताते हैं कि उसने जो ऑर्डर किया था जनरल स्टाइनर को अटैक करने के लिए बर्लिन पे, उस बंदे ने अटैक नहीं किया। तो वो जो गुस्सा हो रहा है, फ्रस्ट्रेट हो रहा है, उसका जो रिएक्शन है वो सीन कमाल का है और उसी सीन पे सबसे ज्यादा पैरोडीज भी बनती है। दूसरा जो सीन मुझे बहुत पसंद है इस पिक्चर में, वो तब आता है जब Hitler को बताया जाता है कि आपका जो सबसे वफादार जनरल था हिमलर, उसने भी आपको धोखा दे दिया है। तो फिर वो जो चिल्लाता है, गुस्सा प्रकट करता है, वो भी सीन बहुत कमाल का है। और तीसरा सीन जो मुझे बहुत पसंद है वो तब है जब उसको एक बंदे को मरवाना था, उसको एग्जीक्यूट करवाना था, बट वो बंदा गायब हो गया था। उस बंदे का नाम था फेगलिन। तो इस सीन में Hitler अपना गुस्सा प्रकट कर रहा है कि ये इंसान क्यों नहीं मिल रहा है, फेगलिन फेगलिन फेगलिन, ऐसे चिल्ला के Hitler बोलता है क्योंकि उसको गुस्सा आ रहा है कि मैं इस बंदे को मार क्यों नहीं पा रहा हूं। और अगर आपने movie ऑलरेडी देखी है तो मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा कि वो बुक पढ़िए जिस बुक पे ये movie आधारित है। उस बुक का नाम है inside Hitler's bunker the last days of third Reich. इस पिक्चर के डायरेक्टर ने भी इस बुक को रिकमेंड किया है कि इतनी कमाल की बुक है। उस बुक का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से बुक पढ़ सकते हैं। इसके अलावा मैंने अपने चैनल Jigyasium पे भी Hitler के बंकर से रिलेटेड 10 अमेजिंग फैक्ट्स पे एक वीडियो बनाया है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको टॉप कॉर्नर पे मिल जाएगा और मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। तो आप ये movie जरूर देखिए और देखने के बाद मुझे जरूर बताना कि आपको इस पिक्चर का कौन सा सीन बहुत अच्छा लगा। अगर आपने पैरोडी वीडियोस भी देखे हैं तो पैरोडी वीडियो आपको कौन सा अच्छा लगा वो मुझे जरूर बताइएगा। और अगर इसके अलावा आपका कोई सवाल या कोई सुझाव या कोई आप चाहते हैं कि इस टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो मुझे जरूर कमेंट्स में बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब करना ना भूलें।